ऋतुराज गायकवाड़ का आया है तूफ़ान, पंद्रह गेंदों में ठोक दिए हैं चौहत्तर रन, खेली है विस्फोटक पारी। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का ASKSPORTS के और नई वीडियो में। तो दोस्तों, ऋतुराज गायकवाड़ का किस मैच में आया है तूफ़ान और किस प्रकार से खेली है तूफानी पारी, बताएँगे सब कुछ इस वीडियो में। लेकिन अगर आप ऋतुराज गायकवाड़ को एक विस्फोटक बल्लेबाज मानते हैं तो इस वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें और ऐसी ही तमाम अन्य क्रिकेट की जानकारियों के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के खबर में बढ़ते हैं आगे और देखते हैं आज की पूरी अपडेट। दोस्तों, महाराष्ट्र के कप्तान और ओपनिंग बल्लेबाज ऋतुराज गायकवाड़ ने मंगलवार को केरला के खिलाफ मुकाबले में शानदार बल्लेबाजी करते हुए सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2022 में अपना दूसरा शतक जड़ दिया है। गायकवाड़ ने अड़सठ गेंदों पर एक रनों की तूफानी पारी खेली, जिसमें से उन्होंने आठ चौके और सात छक्के जड़े हैं, यानी कि चौहत्तर रनों पर सिर्फ़ पंद्रह गेंदें खेली हैं। महाराष्ट्र के इस मैच में चार विकेट के नुकसान पर एक सौ चौदह रन बनाए, जिसमें से एक सौ चौदह रन यानी कि अड़सठ दशमलव छब्बीस के प्रतिशत से गायकवाड़ के बल्ले से आए हैं। एक टी मैच में किसी भी भारतीय बल्लेबाज द्वारा किसी भी टीम में कुल स्कोर का सबसे ज़्यादा प्रतिशत रन बनाने के मामले में गायकवाड़ दूसरे स्थान पर पहुँच गए हैं। इस मामले में पहले स्थान पर ऋषभ पंत हैं, जिन्होंने आईपीएल 2018 में दिल्ली के लिए खेलते हुए सनराइजर्स हैदराबाद के खिलाफ एक सौ अट्ठाईस रन बनाए थे, जिसमें टीम के कुल स्कोर के अड़सठ दशमलव चौवालीस प्रतिशत से उनके बल्ले से रन निकले थे। दोस्तों, इससे पहले गायकवाड़ ने सर्विसेज के खिलाफ मुकाबले में मौजूदा टूर्नामेंट में अपना पहला शतक जड़ा था। सर्विसेज के खिलाफ गायकवाड़ ने पाँच गेंदों पर एक सौ बारह रनों की बड़ी पारी खेली थी। गायकवाड़ ने भारत के लिए अब तक नौ टी इंटरनेशनल मैच खेले हैं। उन्होंने हाल ही में साउथ अफ्रीका के वनडे मैच में डेब्यू किया था और वह सिर्फ़ 19 रनों पर आउट हो गए थे। अगले दो मैचों में फिर उन्हें मौका नहीं मिला था और उसके बाद फिर से गायकवाड़ ने तूफानी पारी खेलनी शुरू कर दी है। तो दोस्तों, आज की जानकारी में बस इतना ही। जानकारी अगर आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और ऐसी तमाम अन्य क्रिकेट की जानकारियों के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।